Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं पोएम जिसका नाम है the village school master, जो कि Oliver Goldsmith की लिखी हुई है। एंड इस पोएम में मेनली ये जो पोएम है the village school master, ये Oliver Goldsmith की ही एक लॉन्गर पोएम थी the desert village, उसी का ही एक पार्ट है। एंड इसमें जो पोइट है वो अपने चाइल्डहुड डेज के बारे में याद करते हैं, जब वो विलेज में रहते थे, एक गांव में रहते थे, तो वो वहाँ के जो विलेज मास्टर होते हैं उनके बारे में याद करते हैं कि किस तरीके से वो अपने घर पर ही एक स्कूल चलाया करते थे, वहाँ पर बच्चों को पढ़ाते थे और उनका जो बिहेवियर था village school master का वो कैसा था, इसके बारे में जो पोइट है वो इस पोइम में बताते हैं। तो जो स्टार्टिंग की लाइन है इसमें जो पोइट है वो स्कूल के बारे में बताते हैं कि किस तरीके से जो स्कूल जाने का रास्ता था वो कैसा था। तो स्टार्टिंग लाइन्स है, beside yon straggling fence that skirts the way. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जो स्कूल जाने का रास्ता था उसके बीच में फैंस का मीन्स होता है बाड़, तो जो विलेज होते हैं वहाँ पर बाड़ें बनी हुई होती हैं। तो जो पोइट है वो कहते हैं कि जो स्कूल जाने का रास्ता था वहाँ पर बाड़ें बनी हुई थी जो कि स्ट्रैगलिंग यानी कि बिखरी हुई थी। That skirt the way, और उसी रास्ते से क्या है हमारा स्कूल जाने का रास्ता बनता था, यानी कि उसी जगह से क्या है हम स्कूल जाया करते थे जहाँ पर जो बाड़ें हैं वो बिखरी हुई थी। With blossom verge unprofitably gay, and इसके साथ ही वो जो बाड़े थी वहाँ पर यानी कि झाड़ियाँ लगी हुई थी जिसमें पीले रंग के फूल खिले हुए होते थे और उन फूलों से बहुत ज़्यादा अच्छी खुशबू आती थी। और उन खुशबू से क्या है कि अनप्रॉफिटेबल गे, यानी कि हमें गे का मीन्स होता है खुशी, तो उनसे क्या है हमें खुशी मिलती थी। There in his noisy mansion, mansion का यहाँ पर मीन्स है स्कूल के बारे में, यानी कि जो पोइट है वो कहते हैं कि जो village school master का जो स्कूल था वो बहुत ज़्यादा नॉइसी था, यानी कि शोर वाला था। स्कूल पहुंचने से पहले ही यानी कि दूर से ही क्या है स्कूल में जो बच्चों की आवाज़ें सुनाई देने लग जाती थी। बट जो village school master थे वो स्किल्ड थे, यानी कि वो कुशल थे टू रूल, कि उस नॉइज़ को कंट्रोल करने में वो बहुत ज़्यादा कुशल थे। The village school master taught his little school. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहती हैं कि उनका जो विलेज के मास्टर थे वो बच्चों को पढ़ाते थे, टॉट यानी पढ़ाना, इन his little school अपने छोटे से स्कूल में। अ मैन स्वेयर ही वाज। तो यहाँ पर जो पोइट है और वो village school master के बारे में बताते हैं कि जो मास्टर थे वो स्वेयर थे, यानी कि वो बहुत ज़्यादा गंभीर थे, and stern to view, and दिखने में वो बहुत ज़्यादा सख्त थे। I knew him well and every truant knew. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि मैं अपने जो village school master को अच्छे से जानता था एंड इसके साथ ही हर एक टोरेंट, एवरी टोरेंट यानी कि हर एक बच्चा जो कि स्कूल में क्लासेस को बंक कर देता है वो सभी बच्चे क्या हैं कि village school master का जो बिहेवियर है उससे अच्छी तरह से फैमिलियर थे, मीन्स कि परिचित थे।
सभी जो बच्चे हैं वो village school master के बिहेवियर को जानते थे। तो नॉर्मली हम भी देखते हैं कि जब हम स्कूल में पढ़ते थे तो हमें हमारे टीचर्स के बारे में पता होता था, उनके बिहेवियर के बारे में पता होता था। तो यहाँ पर जो पोइट है उसी के बारे में बात कर रहे हैं। Well had the body trembler learn to face. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जो स्कूल में बच्चे होते थे, जब वो स्कूल में यानी कि जब village school master के सामने वो खड़े होते थे तो उनका यानी कि जो गुस्सा होता था उसे देखकर जो बच्चे हैं वो क्या है, उनकी जो बॉडी थी वो ट्रिम्बलर यानी कि कांपने लग जाती थी। और जो बच्चे थे वो village school master के बिहेवियर से बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से परिचित थे, इसी कारण वो लर्न कर लेते थे, यानी कि उनका जो फेस है उसको देखकर वो ट्रेस कर लेते थे उनके, यानी कि उनके दिमाग में क्या चल रहा है, यानी कि अब क्या होने वाला है, इस बात को वो क्या है ट्रेस कर लेते थे। The day's disaster in his morning face. तो जो भी स्कूल के बच्चे होते थे वो उनके मॉर्निंग फेस को देखकर ये पता लगा लेते थे कि आज का जो दिन है वो किस तरीके से बीतेगा, यानी कि कोई डिजास्टर आने वाला है, मीन्स कोई खतरा आने वाला है। नॉर्मली कभी-कभी क्या होता है कि जो स्कूल में टीचर्स जैसे ही आते हैं तो कभी-कभी क्या है उन्हें गुस्सा होता है, तो जो बच्चे होते हैं वो स्कूल में क्या है कि टीचर का फेस देखकर ही पता लगा लेते हैं कि आज सर क्या है गुस्से में है। तो यही चीज़ जो पोइट है वो बताते हैं। Full well they laugh with counterfeited glee at all his joke for many a joke he had had he. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जैसे ही जब कभी हमें मास्टर ऑल his joke यानी कि जब भी, भी वो कोई जोक सुनाते थे, फुल वेल दे लाफ, तो जितने भी बच्चे हैं वो अच्छे तरीके से क्या है जोर जोर से हंसने लग जाते थे विद काउंटरफाइड ग्ली। और ये जो खुशी थी वो क्या थी, नकली खुशी थी, यानी कि जो village school master है वो क्या है एक या दो ही जोक्स है जो वो बार बार रिपीट करते थे, जिसके कारण जो बच्चे हैं उन्हें भले ही यानी कि हंसी ना आए, फिर भी क्या है कि जो बच्चे हैं वो उनके सामने झूठी हंसी हंसने लग जाते हैं। Full well the busy whisper circling round conveyed the dismal tiding when he frowned. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहती है कि जैसे ही बच्चों को पता चलता था कि आज डिस्मल टाइडिंग यानी कि कोई बुरा दिन यानी कि कुछ बुरा होने वाला है, तो फुल, तो क्या है कि वो full well the busy whisper, तो वो क्या है कि फुसफुसाहट में क्या है ये जो बात है कि आज सर गुस्से में है, सर्कलिंग राउंड कि सभी तरफ क्या है फैल जाती है। When he frowned यानी कि जैसे ही वो मास्टर को देखते हैं, मास्टर के चेहरे को देखते हैं, उनके चेहरे पर जो शिकंज होती है उसको देखकर उन्हें पता चल जाता है कि आज डिस्मल टाइडिंग यानी कि कुछ गलत होने वाला है, जो सर है वो बहुत ज़्यादा गुस्से में है एंड ये जो बात है वो फुसफुसाहट में क्या है पूरे स्कूल में फैला देते थे। Yet he was kind और if severe in art. तो यहाँ पर जो पॉइंट है वो कहते हैं कि हालांकि हमारे जो village school master थे वो काइंड थे, दयालु थे, लेकिन क्या है कि वो कभी-कभी या फिर जल्दी ही क्या है गंभीर हो जाते थे।
The love he bore to learning was his fault कि जो village school master है, उनका क्या, उनको क्या चीज़ अच्छी लगती थी कि उनके जितने भी स्कूल में बच्चे हैं, वो अच्छे से पढ़े, अच्छे से वो पढ़ लिख कर विद्वान बन जाए, यानी कि वो एक अच्छी सी जॉब करे। और जो लर्निंग के प्रति उनका ये जो लव था, यही क्या है, उनका फॉल्ट था कि वो बच्चों को सिखाने के कारण क्या है, ज़्यादा गंभीर हो जाते थे और यही उनका क्या है, एक फॉल्ट माना जाता है। The village all declare how much he knew यानी कि जो village school master है वो बहुत ज़्यादा यानी कि नॉलेजेबल पर्सन थे, उन्हें बहुत ज़्यादा नॉलेज थी और ये जो बात है ये पूरे विलेज में सभी लोगों को पता थी। 'Twas certain he could write and cipher too cipher too यानी कि जो पोइट है वो बताते हैं कि जो भी विलेजर्स थे, यानी कि जो गांव के लोग थे, वो सभी जानते थे कि जो village school master है वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, वो लिख सकते हैं अच्छे तरीके से, प्रॉपर वे में वो लिख सकते हैं। एंड इसके साथ ही जो कोडिंग की लैंग्वेज होती है, जो सिम्बल्स होते हैं, वो उन्हें भी अच्छे तरीके से पढ़ लिख सकते थे। Land he could measure terms and tide presage. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जितने भी गांव के लोग थे उन सभी को पता था कि जो हमारे विलेज के स्कूल मास्टर हैं वो लैंड यानी जो क्षेत्र होता है, जो एरिया होता है, उसे मेज़र कर सकते थे, यानी कि नाप सकते थे। And terms and tide passes, इसके साथ ही जो मौसम वगैरह की बातें हैं उसकी भी पीसेज का मीन्स होता है प्रेडिक्शन, यानी कि भविष्यवाणी कर सकते थे। वो मौसम सब में इन सब की क्या है, भविष्यवाणी कर सकते थे। And in the story ran that he could gauge, and इसके साथ ही जितने भी विलेजर्स थे वो सभी जानते थे, इसके साथ ही वो क्या है, गर्ज भी कर सकते थे, यानी कि वो मापन भी अच्छे तरीके से कर सकते थे। यानी कि अगर बॉटल में कोई पानी भरा हुआ है तो वो पता लगा सकते थे कि इस बॉटल में कितना पानी है, तो उसे क्या है, वो माप सकते थे। In arguing too the parson owned his skill, तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं इसके साथ ही वो डिबेट में भी बहुत ज़्यादा अच्छे थे, यानी कि वो डिबेट भी अच्छे से कर सकते थे और यहाँ तक कि जो गांव का जो मुखिया था वो भी उनकी स्किल को मानते थे। For in through when pissed he could argue still, तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि कभी-कभी क्या होता है कि वो डिबेट में हार भी जाते थे, बट फिर भी स्टिल यानी फिर भी he could argue कि वो आर्ग्यू करना नहीं छोड़ते थे, यानी कि वो डिबेट करते ही जाते थे। While words of learned length and thundering sound amaze the gazing rusting rank around. तो यानी कि जो पोइट है वो बताते हैं कि जब वो डिबेट करते हैं तब वो जिन वर्ड्स का यूज़ करते हैं और जब वो वर्ड्स का यूज़ करते हैं तो उनके जो वर्ड यूज़ करने का जो थंडरिंग साउंड होता है, यानी कि जब हम वर्ड्स का यूज़ करते हैं तो वो एक प्रॉपर साउंड के साथ यूज़ करते थे, जिसके कारण जो गांव वाले लोग होते थे वो अमेज्ड यानी कि आश्चर्यचकित हो जाते थे और उनकी तरफ गेजिंग यानी कि ताकते रह जाते थे।
एंड स्टिल दे गैस इसके साथ ही क्या है, वो जो विलेजर्स थे, जब वो डिबेट होती होती थी तो वो क्या है, जो स्कूल मास्टर है, वो नए नए वर्ड्स का यूज़ करता था, ऐसे वर्ड्स जो विलेजर्स को नहीं पता थे, जिसके कारण जो विलेजर्स हैं, वो उनकी तरफ़ गेस्ट करते थे, यानी कि आश्चर्यचकित में क्या है कि हम जब एक ही बार, एक ही टक से देखते रह जाते हैं तो इस तरीके से विलेजर्स की कंडीशन हो जाती थी। And still the wonder grew that one small head could cry all he knew और जितने भी विलेजर्स होते थे, वो सब इस बात को लेकर हैरान होते थे। वंडर का मीन्स होता है हैरान, कि वो सभी इस बात को लेकर हैरान हो जाते थे कि जो स्कूल मास्टर है, उनका एक छोटा सा जो हेड है, उनका छोटा सा जो दिमाग है, वो इतनी सारी नॉलेज को कैसे कैरी कर सकता है? यानी कि वो इतनी सारी नॉलेज किस तरीके से जानते हैं। ये बात सोचकर जितने भी विलेजर्स हैं, वो सभी क्या है, हैरान रह जाते थे। But past is all his fame लेकिन उनकी ये जो भी वाहवाही थी, यानी कि जितने भी जो विलेजर्स थे, गाँव के जो लोग थे, वो उनके बारे में जानते थे। उनकी ये जो पॉपुलैरिटी थी, ये जो फेम था, वो सब कुछ क्या है, अब पास्ट हो चुका है, सब कुछ क्या है, बीत चुका है, यानी कि अब ऐसा कुछ भी नहीं है। यानी कि जो पोइट है वो बताते हैं कि अब ये जो विलेज है वो क्या है कि यानी कि वहाँ पर अब कोई भी लोग नहीं रहते हैं, बहुत कम लोग वहाँ पर रहते हैं, यानी कि ये एक डेजर्ट में चेंज हो चुका है। The every spot where many a time he triumph is forget यानी कि जो पोइट है वो बताते हैं कि वो हर एक जगह जहाँ पर वो डिबेट करते थे, जहाँ पर उनकी वाह वाही होती थी ही ट्रिम्फ जहाँ पर वो जीतते थे, वो सब कुछ क्या है अब भुला दिया गया है। मीन्स कि अब जो लोग हैं वो गाँवों से शहर की तरफ़ आने लग चुके हैं, जिसके कारण क्या है कि वो जो विलेज है वो अब डेजर्ट में चेंज हो चुका है, जिसके कारण उनकी जितनी भी ट्रिम्फ थी, जो भी उनकी फेम थी, वो सब कुछ क्या है पास्ट बनकर रह गई है। तो यहाँ पर जो पोइट है वो थोड़े से दुखी भी होते हैं इन सब बातों को लेकर कि जितनी भी वो उनकी यादें थी वो सब कुछ क्या है, अब एक पास्ट रह चुकी है। अब वो वहाँ पर ना तो वो village school master है और ना ही वहाँ पर वो विलेज का स्कूल है। सो होपफुली आपको ये जो पोइम है वो समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.